Hello guys, welcome back to my channel. आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से वर्कशीट नंबर फाइव करेंगे जो कि क्लास एट्थ की है, सब्जेक्ट इंग्लिश, और ये वर्कशीट है सेकेंड अगस्त 2021 की। आज की वर्कशीट में हम एडजेक्टिव करेंगे और उसके सिर्फ क्वेश्चन आंसर करेंगे। इसके एक्सप्लेनेशन के लिए बाद में अलग से वीडियो बनाया जाएगा। हमने लास्ट वर्कशीट में भी देखा था कि जब इसकी जो कंपैरेटिवली डिग्री में एडजेक्टिव में कंपैरेटिव होता है उसमें ई आर का यूज़ किया जाता है और जो सुपरलेटिव होता है उसमें ई एस टी का यूज़ किया जाता है। तो आइए हम क्वेश्चन करते हैं। Question number one. Question number one में देखते हैं, जैसे ब्रेव, ब्रेव की सेकंड फॉर्म क्या हो जाएगी, कंपैरेटिव डिग्री ब्रेवरर और superlative bravest, noble nobler and noblest, pure purer और purest, wise wiser and wisest. ये है फर्स्ट क्वेश्चन। अब हम इसका बी पार्ट करते हैं। अब देखते हैं बी पार्ट में। बी पार्ट में कुछ ऐसी फॉर्म होती है जहां पे अगर वाई दिया जाता है लास्ट में तो हम आई ई आर और आई ई एस टी लिख देते हैं। तो जैसे कि easy, easier, easiest, happy, happier, happiest, lazy, lazier, laziest, heavy, heavier, heaviest. तो ये हो जाएगी। यहाँ थोड़ा सा रूल चेंज हो जाता है। अब हम जहाँ वाई होता है, एक बार रिपीट कर देती हूँ, जहाँ वाई होता है वहाँ आई ई आर और आई ई एस टी लग जाता है। अब हम देखते हैं थर्ड क्वेश्चन। अब देखते हैं थर्ड क्वेश्चन में देखो वाई होता है और उससे पहले वोवल होता है। अगर वाई से पहले क्या होता है, वोवल होता है, तो हम सिंपल आई आई नहीं लगाते, हम सीधा ई आर और ई एस टी लगाते हैं। जैसे कि देखो यहाँ पर समझते हैं हम ग्रे, गे, देखो गे से पहले क्या लग गया, क्योंकि वाई से पहले क्या है, वोवल है ना, तो इसलिए लगा देंगे ई आर और ई एस टी। इसी तरह से ग्रे, देखो वाई से पहले वोवल है ई, तो उससे पहले हम ग्रेयर और ग्रेएस्ट लगा देंगे। तो आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है, बहुत ही आसान वर्कशीट थी। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए। Thank you guys.